बड़ी खबर आपको बता दे, MP के बाद, UP ने भी कोरोना के खत्रे के बाद, नाइट कर्क्यू लगा दिया है, कल से प्रदेश में नाइट कर्क्यू के नियम लागू होंगे, शादी बारात में भी सिर्फ 200 लोगों को ही इजाज़त होगी, देश में ओमिक्रॉन केस 346 हो ग पांकी है, इलाबाद हाईकोर पहले ही कहा चुपा है कि रैलियों पर रोक लगनी चाहिए और चुनाफ कलना चाहिए, अभिशेक मिश्रा, मेरे सयोगी लखनव से मेरे साथ जुड़ रहे हैं, अभिशेक का क्या-क्या गाइडलाइन उत्तर प्रदेश में जारी की गई है, नाइट कर्फ्यू को लेकर क्या नियब? कोविट के नियुमों का पूरा पालन करना है, संख्या अधिक नहीं हो सकती, कई कलब्स और कई इस तरीके के होटलों ने अपने कारक्रमों को रद्द भी कर दिया है, क्योंकि इस बार जिस तरीके से लगातार मामले बढ़ रहा है, चुकि यूपी में फिलाल तो दो ही माम के सामने आया है, लेकिन खत्रा टला नहीं है, लगातार जो सस्पेक्स से उनकी संक्या बढ़ गई है, जो साड़े 4,000 से जादा है, जिनकी स्कैनिंग हो चुकी है, तो ऐसे में यूपी सरकार ने भी आपिस तर्द भी कर दिया है, क्योंकि जिस तेजी से, जिस रफतार से ओमिक्रॉन के मावले देश भर में बढ़ रहे हैं, उसी को देखते हुए राज सरकारे तमान तरह की पाबंदिया लगा रहे हैं